नमस्कार, स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में। और आज हम अपनी इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट इशू है और बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है कि भारत का जो संविधान है, हमने भारत के संविधान में विदेशी स्रोत क्या क्या हैं, भाई क्या क्या हमने दूसरे देशों से लिया है, यानी विदेशी स्रोत क्या है। आज इसकी चर्चा जो है हम इस वीडियो में करने वाले हैं। आपको पता ही है कि लूसेंट की बुक जो है वो चल रही है और इसमें ही जो जैसे जैसे चीज़ें आ रही हैं उनको मैं करवा रहा हूँ। ये फोर्थ वीडियो है, इससे पिछली जो तीन वीडियोस हैं वो आप लोग देख सकते हैं, जिसे पिछली वीडियो के अंदर मैंने आप लोगों को प्रियम्बल करवाया था, बहुत इंपॉर्टेंट था। प्रियम्बल 1976 पहली बार अमेंडमेंट हुआ था, कौन सा था, 42nd amendment था। और ये चीज़ें जो थी हमने पिछली वीडियो के अंदर देखी थी। और इसके अंदर तीन चीज़ें जो थी, तीन शब्द जो थे वो हमने प्रियम्बल के अंदर जोड़े थे। आपको याद हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में वो लिख देना। और इन सब वीडियोज़ की पीडीएफ जो है मैं एक टेलीग्राम आपको प्रोवाइड करवा रखा है, एक टेलीग्राम चैनल का लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो आप जाकर वहाँ से इन पिछली तीन वीडियोज़ की और इस फोर्थ वीडियो की भी जो पीडीएफ है वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। एक तरीके से बस आप लोगों को बस आराम से सुनना है, दिमाग खोल के, ऐसा नहीं है कि आंखें बंद कर ली, आंखें खोलनी है, ध्यान रखना है आपको स्क्रीन के ऊपर कि भी क्या बात बोली जा रही है, क्या क्या चीजें चल रही हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। भारतीय संविधान के विदेशी स्रोत। जैसे ही आप बुक ओपन करते हैं तो उसके अंदर फोर्थ चैप्टर मिलेगा या फोर्थ टॉपिक मिलेगा, आप कुछ भी कह सकते हैं इसको लूसेंट की बुक में। तो पूछा, इसमें बताया गया है कि हमने जो भारत का संविधान लिखा है उसके अंदर विदेशी स्रोत क्या क्या है। तो नंबर 1 पे है जो बात करें वो है अमेरिका यानी यूएसए। अब यूएसए से हमने क्या क्या लिया है, देखिए यूएसए से हमने fundamental rights लिए हैं। आपको पता है ना, व्यक्ति की स्वतंत्रता, भाई कैसे वो अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता होती है, वो कहीं पर भी जाकर रह सकता है, काम कर सकता है, बोलने की स्वतंत्रता, अपने विचार व्यक्त करने की स्वतंत्रता है। तो ये जो स्वतंत्रता है, ये जो चीज़ है वो मौलिक अधिकार के अंदर आती है। ये हमने कहाँ से लिए हैं, ये संयुक्त राज्य अमेरिका से लिए हैं। अब बात करें न्यायिक पुनर्वलोकन, यानी कि एक बार जज साहब ने कोई निर्णय दे दिया, अब उनको फिर से वो चाहते हैं उसको रिव्यू करना, वो रिव्यू करने वाली जो चीज़ है वो कहाँ से ली गई है, वो संयुक्त राज्य अमेरिका से ली गई है। और एक बात यहाँ पर बोली गई है कि संयुक्त राज्य अमेरिका से ही हमने ये लिया है कि संविधान सबसे ऊपर होगा, संविधान से ऊपर कुछ भी नहीं है। ध्यान देने वाली इंपॉर्टेंट बात है कि संविधान ही सबसे ऊपर है। और अब पूछा जाता है कि संविधान से ऊपर कौन है, भाई संविधान से ऊपर भी है। आपको याद हो तो प्रियम्बल में मैंने आप लोगों को करवाया था कि संविधान अपनी पावर लेता कहां से, भाई संविधान अपनी पावर लेता है भारत के लोगों से। तो संविधान के ऊपर कौन है, भारत के लोग हैं, ध्यान रखना, क्योंकि भाई भारत के लोगों ने ही संविधान लिखा और संविधान जो वो भारत के लोगों के लिए ही लिखा गया है। क्लियर यहाँ पे। अब न्यायपालिका की स्वतंत्रता, यानी जो जुडिशरी है हमारे देश में वो इंडिपेंडेंट है, किसी के अंडर वर्क नहीं करती है, तो काफी चीज इंपॉर्टेंट है। जो हमारे देश में जो न्यायपालिका की स्वतंत्रता है वो हमने अमेरिका से ली है।
अब जो राष्ट्रपति हैं यानी प्रेसिडेंट हैं, उनको इलेक्ट कैसे किया जाएगा, उनको हटाया कैसे जाएगा, और यही बात जो है वो उपराष्ट्रपति वाइस प्रेसिडेंट के ऊपर भी लागू होती है कि वाइस प्रेसिडेंट को चुना कैसे जाएगा, उनको हटाया कैसे जाएगा। और बात करें सुप्रीम कोर्ट के जो जज हैं या हाई कोर्ट के जज हैं, उनको हटाया कैसे जाएगा, इनके जो कानून है, इनकी जो प्रक्रिया है वो हमने यूएसए से लिया है। साथ ही साथ हमने वित्तीय आपात, देखिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एक जर्मनी का भी नाम आएगा अभी थोड़ी देर में, एक वित्तीय आपात यानी फाइनेंशियल इमरजेंसी लगाई जाएगी देश में, कैसे लगाई जाएगी, ये वाली जो चीज है वो यूएसए से ली गई है। क्लियर हुआ? काफी बार ये चीजें पूछी जाती हैं। मौलिक अधिकार से रिलेटेड तो पूछ लिया जाता है कि मौलिक अधिकार कहाँ से लिए हैं, राष्ट्रपति से रिलेटेड चीजें पूछ ली जाती हैं कि राष्ट्रपति को हटाया कैसे जाता है, ये चीज कहाँ से ली गई है। और ब्रिटेन से बात करें, आपको पता है कि ब्रिटेन यानी जो अंग्रेज थे वो इस देश को जब छोड़ के गए थे वही इस पे शासन कर रहे थे, तो उन्होंने जैसी प्रक्रिया अपना रखी थी हमने उसी प्रक्रिया को कंटिन्यू रखा, यानी संसदात्मक शासन प्रणाली, पार्लियामेंट्री सिस्टम। आप देखते हो ना कि दो सदन है हमारे पास, लोकसभा राज्यसभा, ये संसदात्मक प्रणाली जो है वो हमने ब्रिटेन से ली है। और अब बात करें सिंगल citizenship यानी एकल नागरिकता, आप संयुक्त राज्य अमेरिका का उदाहरण लेके देखें, यहाँ पर दो citizenship है, यानी यहाँ पर अगर कोई स्टेट है तो उसकी स्टेट की अलग है और जो यहाँ पर सेंटर है, सेंटर के लिए अलग पहचान पत्र है, दो दो पहचान पत्र हो गए ना। लेकिन देखिए कितनी खूबसूरती की बात है कि भारत के अंदर सिर्फ और सिर्फ एकल यानी एक ही citizenship चलती है। अब यहाँ पर स्टेटहुड मतलब ऐसा नहीं होता कि भाई मैं फलाना राज्य से हूँ तो उस राज्य से है, हम दोनों के बीच में बैर रहेगा, वो एक तरीके से नहीं हो पाता। लेकिन आप संयुक्त राज्य अमेरिका के अंदर देखते हो तो यूएसए के अंदर देखते हो तो कुछ ना कुछ ऐसी चीजें आपको मिलती भी हैं वहां पर। तो ये हो जाता है यहाँ पर सिंगल citizenship. देखिए लिया हमने भले ही बाहर से है, काफी बार इल्जाम लगते रहे हैं कि भारत का जो संविधान है वो एक तरीके का कॉपी है, लेकिन कुछ चीज अगर बाहर से अच्छी है उसको अगर हम अडॉप्ट करते हैं तो इसमें कोई गलत चीज नहीं हो जाती है, इस चीज को ध्यान रखना। तो ये होगी सिंगल citizenship. और विधि निर्माण प्रक्रिया जो है ये हमने ब्रिटेन से ली है। अब आयरलैंड से बहुत इंपॉर्टेंट चीज है डायरेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ स्टेट यानी नीति निर्देशक सिद्धांत, यानी जो एक स्टेट है, जो एक राज्य है, वो वहां के जो लोग हैं उनके कल्याण के लिए कैसे कैसे काम करेगा, ये चीजें जो है हमने आयरलैंड से ली हैं। अब प्रेसिडेंट के जो इलेक्शन होते हैं उस इलेक्शन में कौन कौन शामिल होगा उसकी जो व्यवस्था है वो आयरलैंड से ली गई है। ध्यान रखना, राष्ट्रपति का निर्वाचन कैसे होगा, उन पर महाभियोग कैसे लगाया जाएगा वो यूएसए से, और उनके निर्वाचन मंडल की व्यवस्था कैसे होगी वो आयरलैंड से। राष्ट्रपति द्वारा जो राज्यसभा के अंदर आपको पता है कि साहित्य यानी लिटरेचर, कला यानी कोई आर्ट, विज्ञान यानी साइंस और समाज सेवा यानी सोशल वर्क, इनमें कुछ बढ़िया यानी बहुत एक प्रसिद्ध काम कर रखा है, एक ख्याति प्राप्त व्यक्ति हैं। अब इनमें से छांट कर राज्यसभा के अंदर सीधा उनको मनोनीत कर देना, इलेक्ट कर देना, ये जो चीज है वो हमने आयरलैंड से ली है। ऑस्ट्रेलिया से हमने क्या लिया है? ऑस्ट्रेलिया से हमने प्रियम्बल की जो लैंग्वेज है वो ली है। साथ ही साथ बात करें समवर्ती सूची, आपको पता है कि जब हमने वीडियो स्टार्ट की थी फर्स्ट जो ये वीडियो थी हमारी पॉलिटी से रिलेटेड, ये तो फोर्थ है, इससे जो पहली जो वीडियो थी वो उसके अंदर हमने देखा था ना कि अंग्रेजों ने अपने यहाँ पर देश में काम करने के लिए तरह तरह से कानून लेते आए। 1773 में रेगुलेटिंग एक्ट आया, फिर आगे चले 1781 आया, फिर धीरे धीरे आगे जब चलते रहे तो उन्होंने भी पावर का डिस्ट्रीब्यूशन कर दिया था भाई, राज्यों को यानी वहां पर प्रांतों को कुछ दे दिया था, केंद्र के पास कुछ रह गया था, तो ये चीजें थी वहां पर, तो वहां से ही निकल के आया था। मैंने आप लोगों को वहां पे बताया था ये जो समवर्ती का जो प्रावधान है, देखिए यहाँ पर भी आ गया। और अब ये देखिए समवर्ती का प्रावधान, केंद्र और राज्यों के बीच की शक्तियों का विभाजन, संसदीय विशेषाधिकार, ये कहाँ से लिया गया है? ये ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। समवर्ती सूची है ना, आपको पता है कि हमारे देश में तीन सूची है, सेंटर है, एक स्टेट है और एक कॉन्करेंट है। एक कॉन्करेंट है यानी सेंटर यानी केंद्र, स्टेट यानी राज्य, कॉन्करेंट यानी समवर्ती। सेंटर यानी जो केंद्र सूची है उसके अंदर कानून जो है वो केंद्र सरकार बनाएगी, स्टेट जो है इस पे कानून जो है वो राज्य सरकार बनाएगी। कॉन्करेंट जो है भाई इसके अंदर कोई मान ले ए विषय था, अब ए विषय था, एक कोई सब्जेक्ट था, इसके ऊपर सेंटर ने भी कानून बना दिया और जो है वो सब्जेक्ट इसने स्टेट ने भी कानून बना दिया, तो इसके ऊपर दोनों ही कानून बना सकते हैं। लेकिन अब अगर सपोज एक के ऊपर ही अड़ गया तो यहाँ पर सेंटर वाला मान्य होगा। अब मान लो यहाँ पर ए था और बी था, इसके ऊपर स्टेट ने बना दिया तो ये स्टेट वाला चलेगा, इसके ऊपर ए बना दिया तो इसके ऊपर सेंटर वाला चल जाएगा, तो ये चीजें। लेकिन अगर एक के ऊपर दोनों ने बना दिया तो इसमें चलेगा किसका? सेंटर वाले का चलेगा। तो ये धीरे धीरे जब हम चलेंगे ना सूची के ऊपर तो वहां पर हम चीजों को पढ़ेंगे वहां। तो समवर्ती का प्रावधान, केंद्र और राज्यों यानी स्टेट और जो सेंटर है उनके बीच जो पावर का डिस्ट्रीब्यूशन है वो हम कैसे होगा, वो हमने ऑस्ट्रेलिया से लिया है। साथ ही साथ जो पार्लियामेंट है उसमें जो प्रिविलेज है यानी विशेषाधिकार है वो क्या क्या होंगे वो हमने ऑस्ट्रेलिया से लिए हैं। तो ये हो गया हमारे सामने अमेरिका से, ब्रिटेन से, आयरलैंड से, ऑस्ट्रेलिया से। एक बार क्या होता है कि कभी कभी ये पूछ भी लेते हैं, आपको क्वेश्चन दे देंगे, क्वेश्चन के अंदर चार ऑप्शन देंगे, उस चार ऑप्शन में ये दिया होगा कि भाई इसमें से किस देश में से भारत का मतलब कि जो चीज़ है अपने विदेशी स्रोत में से आता है, ये पूछा भी जाता है। तो तीन ऐसे देश होंगे जिसमें से हमने कुछ ना कुछ लिया होगा, लेकिन चौथा देश जो है वो हमने कुछ नहीं लिया होगा। तो ये देश भी याद रखने आपको इंपॉर्टेंट है कि कौन कौन से देश से क्या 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 चीज़ें ली गई हैं। क्लियर। अब फिफ्थ पे आते हैं जर्मनी। अब यहां पर बात करें कि आपातकाल, देखिए मैंने कहा ना इमरजेंसी के, जब इमरजेंसी हो उस वक्त जो प्रेसिडेंट है, प्रेसिडेंट के पास क्या क्या पावर होंगी और वो fundamental rights से रिलेटेड कैसे कैसे काम कर सकते हैं, उनको fundamental rights को वो कम कर सकते हैं, उनके ऊपर बैन लगा सकते हैं। ये जो पावर है, इससे रिलेटेड जो पावर है वो हमने कहाँ से ली है?
जर्मनी से ली है। अब कनाडा की बात करें, कनाडा से हमने फेडरल सिस्टम यानी संघात्मक विशेषताएं। देखिए आपको पता है हमारा देश फेडरल है, यानी क्वाशी फेडरल कहते हैं इसको, क्वाशी यानी अर्ध फेडरल कह सकते हैं। इसका क्या मतलब होता है फेडरल का, संघात्मक का मतलब ये होता है कि हमारे देश में जो सेंटर है, सेंटर भी कानून बना सकती है, बोले तो मिलिट्री है, मिलिट्री सेंटर के पास है, इसके ऊपर कानून बना सकते हैं। जो इंटरनेशनल जो संबंध होते हैं उनके ऊपर भी कानून जो है वो सेंटर ही डील करता है। रक्षा मंत्रालय हो गया या फाइनेंस हो गया, ये सारी जो चीज़ें हैं वो सेंटर अपना डील करता है। लेकिन स्टेट को भी कुछ ना कुछ पावर दे रखी है ना कि भी आप शिक्षा के ऊपर बना लीजिए, आप वहां पर सिंचाई के लिए कानून बना लीजिए, आप पुलिस के ऊपर कानून बना लीजिए। तो ये जो चीज़ें हैं, ये शक्तियों का विभाजन है, यानी सेंटर को भी, सेंटर के पास भी पावर है और स्टेट के पास भी पावर है, इनको भी अपने यहाँ पर कानून अपना प्रशासन चलाने के लिए इनको भी पावर दी गई है। यही होता है फेडरल सिस्टम। भाई पावर का डिस्ट्रीब्यूशन कर देना, स्टेट का भी कुछ ना कुछ ओहदा है, वो भी अपने यहाँ पर लोगों की सुविधाओं के लिए कानून बनाते हैं। तो ये संघात्मक विशेषताएं जो है वो हमने कनाडा से ली हैं। साथ ही साथ अवशिष्ट शक्तियां, अवशिष्ट शक्तियां क्या होती हैं, आपने अभी देखा ना, केंद्र के ऊपर केंद्र कानून, जो केंद्र सूची होती है उसमें केंद्र कानून बनाएगा, राज्य सूची होती है उसमें राज्य कानून बनाएगा, एक समवर्ती सूची होती है उसमें दोनों ही कानून बनाएंगे। अब बात करें कि कुछ ऐसे विषय होते हैं, फॉर एग्जाम्पल कि आज तक कभी साइबर सिक्योरिटी की जरूरत नहीं पड़ी थी, तो साइबर सिक्योरिटी जो एक तरीके की अवशिष्ट शक्ति है, मतलब कि इसके ऊपर कभी कानून बनाना होगा तो वो केंद्र के पास। कुछ ऐसी चीज जो आज की डेट में नहीं है और आने वाले टाइम में भी इंक्लूड हो जाए तो उसके ऊपर कौन कानून बनाएगा, वो केंद्र बनाएगा। तो इसे कहते हैं अवशिष्ट शक्तियां। वो किसके पास है, वो केंद्र के पास है। अब बात करें राज्यपाल की जो नियुक्ति है, भाई राज्यपाल की जो नियुक्ति है उससे रिलेटेड कैसी कैसी प्रक्रिया होंगी, वो कहां से लिया है हमने, कनाडा से लिया है। संघ और राज्यों के बीच में, फेडरल और स्टेट के बीच में कैसे पावर का डिस्ट्रीब्यूशन होगा, वो हमने कनाडा से लिया है। तो कनाडा से चीजें पूछी जाती हैं। दक्षिण अफ्रीका काफी इंपॉर्टेंट है, संविधान में जो संशोधन कैसे किया जाएगा उसकी जो प्रक्रिया है वो दक्षिण अफ्रीका से लिया है। 368 आर्टिकल जिसके अकॉर्डिंग संशोधन किया जाता है वो कहाँ से लिया गया है, दक्षिण अफ्रीका से। रूस से क्या लिया है, मौलिक कर्तव्य। देखिए दो चीजें हैं, मौलिक अधिकार एक होता है, मौलिक कर्तव्य। मौलिक अधिकार हमने अमेरिका से लिया है, यूएसए से, लेकिन मौलिक कर्तव्य हमने रूस से लिए हैं। इस चीज का ध्यान रखना, फंडामेंटल ड्यूटीज होती हैं ये। अब जापान से हमने क्या लिया, विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया जो है वो हमने जापान से ली है। अब यहाँ पर तो आपने देखा कि अलग अलग देशों से हमने कुछ ना कुछ चीजें ली हैं, लेकिन अब पूछा जाए कि भारत के संविधान पर सबसे ज्यादा प्रभाव किसी का है, तो भारत के संविधान पर तो सबसे ज्यादा प्रभाव है भारतीय शासन अधिनियम 1935 का। देखिए भारतीय संविधान में 395 आर्टिकल में से लगभग 250 आर्टिकल, देखिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। 250 आर्टिकल जो 1935 में अधिनियम में थे उनको सेम टू सेम हमने चख लिया या फिर थोड़ा बहुत हमने उसमें परिवर्तन कर लिया। तो पूछा जा सकता है और पूछा भी गया है क्वेश्चंस के अंदर कि भारत के जो संविधान है उसके ऊपर सबसे ज़्यादा प्रभाव किसका है, भाई कनाडा से लिए गए हैं या फिर भारतीय शासन अधिनियम का। तो वहाँ पर आपको टिक करना पड़ेगा भारतीय शासन अधिनियम 1935 का। देखिए कितने 250 यानी 250 आर्टिकल हमने सेम टू सेम लिए हैं या फिर थोड़ा सा नाम मात्र के बराबर उसमें परिवर्तन करके हमने हमारे संविधान के अंदर उसे मिला लिया है। तो ये सारी चीज़ें जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी। क्वेश्चन इसमें से पूछे जाते हैं। छोटा सा टॉपिक था लेकिन काफ़ी बार ये जो है वो आपकी हेल्प करता है एग्जाम में नंबर गेन करने के लिए। तो उम्मीद है कि आप लोगों को ये चीज़ें समझ में आई होंगी। समझ में आई होगी तो थोड़ा बहुत सपोर्ट तो हमें भी बनता है कि लाइक करिए वीडियो को और सब्सक्राइब करिए चैनल को, और ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो शेयर कर सकते हैं चैनल को भी एज वेल एज वीडियो को भी। और पीडीएफ जो है काफ़ी बार पूछा जाता है पीडीएफ कहाँ है, तो भैया पीडीएफ जो है वो आपको ये फोर्थ वीडियो, इससे पिछली 3 वीडियो यानी चारों वीडियो की जो पीडीएफ है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दिया मिलेगा टेलीग्राम का, तो जाकर आप वहाँ से इसकी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.